बड़ी खबर जो की उपी से है, ATS को मिली है बड़ी काम्याबी, गोरकपुर से यहाँ पर मर्चंट नेवी की गिरफतारी हो गई मर्चंट नेवी कर्मचारी है, जिस पर शक है जासुमसी का राम सिंग नाम इसका बता जा रहा, पाकिस्तानी महिला को खुफिया जानकारियां देता था, आइनस विक्रांत, आइनस विक्रमदित की फोटो भी इसने शेयर की थी नासर फोटो बलकि कई जरूरी जानकारी शेयर की गई, गोरकपुर का ये रहने वाला राम सिंग जो की मर्चंट नेवी कर्मचारी है, और जानकारी ऐसी है कि ये मिंटिनेंस का काम करता था, एटियस को ऐसी जानकारी मिली, ऐसा शक था और ऐसे सबूत हाथ लगे, जिसमे जासूसी की जानकारी सामने आई, और इसी जासूसी के आधार पर जब सबूत हाथ लगे, तो राम सिंग की गिरफतारी अब हो गई है, कई बड़े रास खुलने वाले में, रोकपुर के रमवापुर में मौजूद हूँ मैं, और यहाँ पर राम सिंग को अचानक शाम में एटियस की टीम लखनव से आती है, और पूस्ताज करने के बाद तकरिबन छे बजे उसे अपने साथ लेकर लखनव रवाना हो जाती है, अठाइस साल के राम सिंग को एटियस क्यों लेके जाती है, पुरा गाउं ये सवाल कर रहा है, फिलाहल आप देखें के क्यों राम सिंग को का बाबा है, आप बहुत अच्छे से जान रहे होंगे बच्पन से, कैसा लड़का था, किस तरह से बाच्चीत करता है? आप लोग से कुछ नहीं पूछे, ये बताइए आप कौन है राम सिंग की राम सिंग की मैं चाची हूँ, वह बहुत अच्छा लड़का है, उसको जूठी फसाया गया है, वह इती यहां पर खाना उना बनाता था, उसके बाद वह कमाने गया, कमाने के बाद हमको नहीं पत पूट मिला था, एटियस के पास जो पाकिस्तान से जो फंडिंग आने का जो मामला था, उसको लेकर एटियस यहां पर पहुची थी, और राम सिंग से पूस्ताच करने के बाद, उसे अपने साथ लेके गई है, और अभी पूरी तरह से उससे पूस्ताच कर रही है, उसके तमाम डॉक्मेंट्स को खंगाला जा रहा है फिलाल एटियस के जांस तक राम सिंग उनके पास ही है और जब जांच पुरी ओगी तब जा करके ये पूरा मामला सामने आएगा कि पाकिस्तान से फंडिंग और उसके connection का ये पूरा मामला क्या है सुशील कुमार इंडिया न्यूज गुरखपुर